दोस्तों, आज की इस कहानी को शुरू करने से पहले मैं अपने देश के मुख्यमंत्री, जिसका नाम है श्रीमान योगी आदित्यनाथ जी, उनसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि आप हमारे उत्तर प्रदेश में जितने भी सरकारी स्कूल हैं, जो कक्षा एक से पाँच तक, कक्षा एक से आठ तक हैं, उन सभी में सीसीटीवी कैमरे लगाएँ, जिससे ये पता चलता रहेगा कि कौन टीचर स्कूल में पढ़ाने के लिए जा रहा है, कौन टीचर अपने घर पर रह रहा है और कौन टीचर किस तरह से व्यवहार कर रहा है। दोस्तों, आज की इस कहानी में एक सरकारी टीचर होता है, वो स्कूल में पढ़ने वाली छात्राओं के साथ इतनी गलत हरकत करता है कि वो उनको अश्लील वीडियो दिखाता है और इसके पश्चात उनको क्लास में उनके शरीर पर गलत टच करता है। दोस्तों, इसी तरह से करता रहता है। अब जो लड़की होती हैं वो काफ़ी परेशान हो जाती हैं। दोस्तों, वो ये हरकत लगभग तीन साल तक लगातार करता रहता है। जब लड़की को ये बात सहन नहीं होती है तो वो इसके बारे में अपने परिवार वालों को बता देती है। हेलो, नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है मैनपुरी की। उत्तर प्रदेश में एक ज़िला पड़ता है मैनपुरी, और उस ज़िले में एक थाना पड़ता है जो एक कस्बा भी होता है जिसका नाम होता है ओछा। उस थाना क्षेत्र में ही एक स्कूल होता है जिस स्कूल का नाम होता है पूर्व माध्यमिक स्कूल। दोस्तों, उस स्कूल में एक टीचर होते हैं, उस स्कूल में एक टीचर होते हैं जिस टीचर का नाम होता है नरेंद्र यादव। दोस्तों, जो नरेंद्र यादव होते हैं उनको ये नहीं पता होता है कि मेरा जो सम्मान होता है, जो टीचर का सम्मान होता है, वो क्या चीज़ होती है। वो अपने सम्मान को खो बैठते हैं और जो लड़की उस स्कूल में जो लड़की पढ़ती हैं उन लड़ उनके साथ वो गलत व्यवहार करना शुरू कर देते हैं। दोस्तों, वो लगभग तीन साल तक उन लड़कियों के साथ गलत व्यवहार करते हैं। दोस्तों, उनमें से एक कक्षा आठ की लड़की जो पढ़ने वाली होती है उसने बताया है कि जो हमारे टीचर हैं वो हमारे क्लास में पढ़ाने के लिए जाते थे और इसके पश्चात वो हमको किसी भी बहाने से जो बोर्ड होता है, जो वाइट बोर्ड होता है, उस पर बुलाते थे। दोस्तों, जैसे ही वो बोर्ड पर जाती थी, जो भी वाइट बोर्ड होता था या ब्लैक बोर्ड होता है, उस पर वो काम करने के लिए जाती हैं। इसके पश्चात उनके जो टीचर होते हैं वो पीछे से उनको पकड़ लेते थे। इसके पश्चात उनके शरीर पर वो बैड टच किया करते थे। दोस्तों, इसी तरह से वो ज़्यादातर छात्राओं के साथ इसी तरह से गलत हरकत करते थे। दोस्तों, आए दिन वो किसी न किसी काम से जो लड़कियां होती हैं उनको ऑफिस में रजिस्टर लेने के लिए या रखवाने के लिए भेजते थे। वो जैसे ही ऑफिस में रजिस्टर को रखने के लिए जाती थी, इसके पश्चात वो चले जाते थे और जो लड़की होती हैं लड़की को जाकर वहाँ पे पकड़ लेते थे। दोस्तों, इसी तरह से वो काफ़ी सारी लड़कियों के साथ इस तरह का गलत व्यवहार करते हैं और वो लड़कियों को गाना दिखाने के बहाने वो उनको अश्लील वीडियो दिखाया करते थे। दोस्तों, एक कक्षा छः की लड़की होती है, उसने बताया है कि सर जब भी हमारे क्लास में आते थे तो हमारे शरीर पर जो वो दुपट्टियाँ ओढ़ती हैं या कह सकते हैं जो लड़की चुन्नी ओढ़ती हैं, वो उनके शरीर पर उनके सीने पर हाथ रखते थे और कहते थे कि इस तरह से जो चुन्नी है उसको नहीं ओढ़ते हैं और इस तरह से ओढ़ते हैं। इस तरह से वो लड़कियों के साथ गलत टच किया करते थे।
दोस्तों, इसी तरह से जो लड़की होती हैं वो जब भी इंटरवल में या कभी भी टॉयलेट करने के लिए जाती थी तो वो बाहर से ताक झाँक किया करते थे। कक्षा सात की एक लड़की ने बताया कि सर, हम जब भी जो सर होते हैं, सर का विरोध करते थे, सर जब भी हमारे साथ गलत टच किया करते थे, हम उस बात का विरोध करते थे तो वो कहते थे कि मैं तुम्हें मार के ऐसी जगह फेंक दूंगा कि वहाँ पर कोई भी नहीं पहुँच पाएगा। इस तरह से वो उनको डांटते थे। डांटने के पश्चात वो उनके साथ इस तरह की गलत व्यवहार किया करते थे। दोस्तों, जो स्कूल के अन्य छात्राएं हैं उन्होंने बताया कि जो सर होते हैं वो हमको अश्लील वीडियो दिखाते थे। उस समय जो स्कूल में छात्रा जो छात्र होते हैं उनको बाहर निकाल देते थे। इसके पश्चात जो लड़की होती हैं, लड़कियों से कहते थे कि ऐसे ऐसे आपको ये भी जानना चाहिए कि जो बच्चे होते हैं वो किस तरह से पैदा होते हैं। इसके पश्चात इसी तरह से जो लड़की होती हैं, लड़कियों को वो अश्लील वीडियो, जो अश्लील वीडियो होते हैं उनको दिखाया करते थे और लड़कियों के साथ गलत व्यवहार किया करते थे। दोस्तों, इसी तरह से वो तीन साल तक जो लड़की होती हैं उनको गलत टच कर परेशान किया करते थे। दोस्तों, जो लड़की होती हैं वो इसके बारे में उनके स्कूल में एक टीचर होती हैं जिसका नाम होता है रूपाली रस्तौली। वो उनसे शिकायत करती हैं। शिकायत करने के पश्चात जो मैडम होती हैं, वो जो प्रधानाचार्य होते हैं, जो उस स्कूल के प्रधानाचार्य होते हैं, उनसे शिकायत करती हैं। शिकायत करने के पश्चात जो प्रधानाचार्य होते हैं, जो भी उस स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं, वो इस बात को दबा लेते हैं। इसके पश्चात वो इसकी शिकायत जो बच्चे होती हैं, जो लड़कियां होती हैं, वो प्रिंसिपल से भी करते हैं। मगर जो प्रिंसिपल होते हैं, जो भी उस स्कूल के प्रिंसिपल होते हैं, वो भी इसकी कोई भी जांच पड़ताल नहीं करते हैं, जो बात है उसको दबा देते हैं। दोस्तों, इसी तरह से ये जो टीचर होता है जिसका नाम होता है नरेंद्र यादव, वो तीन साल तक लड़कियों के साथ इसी तरह से बैड टच कर वो गलत व्यवहार करता रहता है। दोस्तों, जब लड़कियों की कहीं भी सुनवाई नहीं होती है, इसके पश्चात दो सितंबर सन 2024 को जो लड़की होती हैं उनको काफ़ी गुस्सा आता है। वो इसके बारे में अपने परिवार वालों को, अपने जो माता पिता होते हैं उनको बताते हैं। दोस्तों, जैसे ही वो लड़की अपने माता पिता को बताती हैं, उसके जो परिवार वाले होते हैं उनको काफ़ी गुस्सा आता है और वो स्कूल में जाते हैं। जाने के पश्चात वो स्कूल में जो काफ़ी बच्चे होते हैं, मैडम होते हैं, सभी स्टाफ वालों को बुलाते हैं। इसके पश्चात वो टीचर से भी बात करते हैं। इसके पश्चात स्कूल में जो अन्य छात्राएं होती हैं उनको भी बुलाया जाता है और जो लड़कियों के अभिभावक होते हैं वो उनसे पूछताछ करते हैं। दोस्तों, पूछताछ के दौरान जो लड़कियां होती हैं वो बताती हैं कि वो हमारे साथ ऐसे ऐसे करते हैं। इसके पश्चात शोर सुनकर जो गांव के लोग होते हैं वो भी वहाँ पर आ जाते हैं। आने के पश्चात जो गांव के लोग होते हैं उनको काफ़ी गुस्सा आता है। वो कहते हैं कि इस टीचर को काफ़ी अच्छी सज़ा होनी चाहिए। दोस्तों, उसी गांव का एक व्यक्ति जो पुलिस होता है, एक थाना पड़ता है, एक थाना पड़ता है ओछा, उस थाने की पुलिस को सूचना देता है कि ऐसे ऐसे यहाँ पर ये मामला हो गया है। दोस्तों, जैसे ही इसकी सूचना पुलिस को पता चलती है, जो पुलिस होती है वो वहाँ पर पहुँच जाती है। पहुँचने के पश्चात जो पुलिस वाले होते हैं, जो लड़की के अभिभावक होते हैं, उनसे पूछताछ करते हैं। पूछताछ के दौरान जो लड़कियों के अभिभावक होते हैं वो बताते हैं कि ऐसे ऐसे ये जो टीचर होता है वो तीन साल से हमारी बच्चियों के साथ गलत व्यवहार कर रहा होता है।
दोस्तों, जो पुलिस होती है वो इस टीचर को गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तार करने के पश्चात थाने ले जाती है। इसके पश्चात जो लड़कियों के अभिभावक होते हैं वो लड़कियों को लेकर सीधे थाने जाते हैं। गांव के भी काफ़ी सारे लोग वहां पर पहुंचते हैं। पहुंचने के पश्चात वो रिपोर्ट दर्ज कराते हैं और इसके पश्चात वो ये मांग करते हैं कि ये जो टीचर है इसके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। एसओ अनुज चौहान जी ने बताया है कि जो पुलिस होती है, पुलिस इस मामले की गहराई से जांच कर रही है। जो अन्य छात्र हैं, जो अन्य छात्राएं हैं, उनसे पूछताछ की जा रही है। जो पीड़ित छात्राएं हैं उनका बयान न्यायालय में दर्ज किया जाएगा। इसके पश्चात जो टीचर है, टीचर के साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, जो टीचर है वो फिलहाल में जेल भेज दिया है। इसके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज की इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य आपको परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है कि आज हमारे समाज में जो लोग हैं वो किस तरह की हरकत कर रहे हैं। दोस्तों, आज की इस कहानी में सुनाई होगा कि एक टीचर ने जो स्कूल में पढ़ने वाली छात्रा हैं उनके साथ वो किस तरह से गलत व्यवहार किया करता था। दोस्तों, इस टीचर के साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, हमारा हर एक कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी भी व्यक्ति को परेशान करना नहीं, सिर्फ आपको जागरूक करना रहता है कि आप भी इस तरह का कोई भी कदम ना उठाएं। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की जो कहानी है, मैंने इस कहानी को पढ़कर तैयार किया है दैनिक भास्कर न्यूज़, अमर उजाला न्यूज़, दैनिक जागरण न्यूज़ और पूर्वांचल न्यूज़। इन सभी न्यूज़ से पढ़कर इस कहानी को तैयार किया है। तो आप सब लोग मस्त रहें, स्वस्थ रहें। मिलते हैं आपको नेक्स्ट कहानी के साथ। धन्यवाद।